आज का शीर्षक है मनुश्य में स्वसन प्रणाला वातागरण और शरीर की कोशिकाओं की बीच ग्यासों के आदान प्रदान की प्रख्रिया को स्वसन कहा जाता है और सांस लेने से तकी घटनाओं को शामिल किया जाता है मनंक्रदिशयों को श्राथन ऑक्सिजं की सबिक हरा ठापोर्थी होती आयँ वे अक्सिजन लेते हैं और काविन डाइचसाइड बाहर छोड़ते हैं जिनमें जहरीले अप्शिष्ट ऊप्पाद होते हैं पेफ्रे मानोश शरीर में अवश्रश्र श्वसन अंग हैं। मानोश रश्र के पास दो पेफ्रे हैं जिम्ने क्रमशा दाय और दाइं कहत magg προ हैं। पेफ्रों की को सता शेत्र है सुप्तर वर्द में पर अल्वियॉली जो छोटे दंद कोटर जैसे हैं एक प्लादर शब्द अल्वियॉली से लिद्ध कन पुए हैं ये शाखाएं आगे मुख्य ट्यूब में फोखले गुवा जैसे जो भी अलग दाएं और पाएं फेफड़े में ख़वा पहुचता हैं इन ट्यूबों को आगे ब्रॉंक्योज कहा जाता है जो हजारों मात्राओं में हजारों मात्राओं से भी जादा वहां मौजूद होते हैं इन ब्रॉंक्योज के व्यास लगभक 0.30 मीटर होता है जो अल्यूज के गठन के परिनाम स्वरूत शाख्माओं की संख्या को 22 बार में खुद को विभाज़ित करते हैं क्योंकि अल्यूज की जो सत्य है वह बहुत पफ्ली है इनके जो केशिका है वहां पर गैसों का आदान प्रदान होता है इस अल्यूज थैली और इसके कोशिका पर गैस विमनाई की प्रत्वी आसानी से देखी जा सकती है ऑक्सिजन प्रेरित हवा एक सफीद गैस की रूप में प्रत्वी प्रत्वी किया गया है अब दी समाप शेत्र में कार्दन डाइकसाइड एक नीली अंतराल की रूप में प्रत्वी किया गया है गैस वह हुन है कि दोरान लाल रख्ट केशिकों के रंतर वागत्र की सुचा पर देपा जा सकता है। एक आराम की औसत सांस की देर गर्स प्रती मिनत के बारे में 10 से 20 सांस होता है. हम सांस लेने में परीबन एक टिहाई एक मोट का खर्च कर देते हैं. कुल सांस लेने की शंता गटी पर निठ्वर करती है. उम्र उचाय वजिन ओलें. ये देखा गया है कि मेलाओं में पोर्षो के पुल्या में 20-25 पुदिशत का सांस लेनी की शांता है ऐसा ही देखा गया है जो छोटे पड़ वारे लोग होते हैं और जो लोग समुद्र के स्थेट पर रहते हैं और जो लोग धुम्रपान गयते हैं अन्य लोकिन का भी पेप्रेक का अकार्य है कि हार्मून परिवर्टिक रख्ट महत्वाहिकाओं के संकुचन को हटा कर रख्ट जाब राई अप्षिष्ट हटा के लिए रख्ट में उत्ताज़तों को मिलाता है ये दो लंबे पेप्रेक मीडिया अरोस्तिक नामत एक संड़चना से अलग होती हैं पेप्रेप्रेक फुस्फुस के रूप में जाना जाता संड़चना के अंटर्वथ आता है हमारे पेप्रेक बहुत में पुकून अंगे हमारे शरीर का जो हर पर्विदिन में पारे करता है जिसमें से सांस लेने को सब्सक्र जरूरी माना गया है जैसा की पहले वकाता बताया गया है पेप्रे ऑक्सिजन लेते हैं और कार्विदिक से बाहर देते हैं हमारे सांस लेने वक्त हवा मानव शरीर में पवेश करती हैं और एक सांस की नली के माधन से पेप्रे तक पहुचती हैं पेफ्रुद्वारा निर्मित पेख चिप-चिपा तरग जिसे मूकस कहते हैं नहीं चाल सास पर पढ़ां का जो बलगं की रूप में होता है सुरक्षात्मक एजेंट पोशिकाउं बिरा में सहायता करती है और इस तरह के हानिकारत पदार्थ और बैक्तिर्या पर विनाश करती हैं यह जो बैक्तिरिया पुट्पन होते हैं वह हमारे सास लेने की तक्रिया में होते हैं इसलिए एक अच्छा विकल खासी के लिए है खासी बलगं और अन्य समग्तरी यह सब चीजों को हमारे